Hello everyone and welcome back. आज के वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे section C grammar के एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी से लेकर फोर्टी तक, यानी बीस से लेकर चालीस तक के जो आपके रिक्त स्थान है fillers है, इनको हम कंप्लीट करेंगे। इसके पहले वाले थर्ड नंबर के वीडियो में हमने एक से लेकर बीस तक के जितने भी रिक्त स्थान हैं इनको हमने समझा था। यहाँ मैं सिर्फ आपको आंसर नहीं बताता हूँ, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि कहाँ पर कौन सी चीज़ें आनी है। आंसर तो आप कहीं भी देख सकते हैं, आपके पास solution भी होगा इसका जो कि जीपीएच वगैरह प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर 21 से हमें देखना है। इसके पहले मैंने एक note making and summary, how to make notes and give a suitable title, आपका चार नंबर का एक प्रश्न आता है जिसमें आपको नोट्स बनाने होते हैं और एक टाइटल देना होता है कि किस बेस पर ये आपका पैसेज दिया हुआ है, तो वो आपको कैसे बनाना है और कैसे आप एक अच्छा नोट्स बना सकते हैं और कैसे उसका टाइटल प्रोवाइड करके आप समरी बना सकते हैं। समरी तो पूछी नहीं जाती है आपके mpboard में, लेकिन समरी उनके लिए जिनके बोर्ड में पूछी जाती है। तीन नंबर उसके भी होते हैं, तीन नंबर नोट्स के होते हैं और एक नंबर आपके टाइटल का होता है। तो वो वीडियो आप जाके देख लीजिएगा, पंद्रह से बीस मिनट का है, लेकिन आप कभी भी नोट मेकिंग समरी बनाने में नहीं चुकेंगे और आपसे बेहतर नोट मेकिंग समरी भी कोई नहीं बना पाएगा यदि आपने वीडियो देख लिया है तो। Playlist में आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे या चैनल पर आप विजिट कर लीजिएगा। और इसके पहले का जो वीडियो है वो जाकर जरूर देखिएगा, जो कि बीस नंबर एग्जाम्पल तक हमने कंप्लीट किए हैं। यहाँ पर आप ट्वेंटी वन नंबर वाला ही सेंटेंस देखिए, ही अफ्रेड डॉग्स। यहाँ पर फ्रॉम का मतलब होता है से, टू का मतलब होता है को और ऑफ का मतलब होता है काकी के। अगर देखा जाए तो यही अर्थ होते हैं इनके, जैसा कि इन मतलब में होता है, ऑन मतलब पर होता है, एट मतलब पर होता है। हम अक्सर प्रीपोजिशन में ऐसा पढ़ते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ वर्ब्स, कुछ नाउन, कुछ एडजेक्टिव, कुछ एडवर्ब ऐसे होते हैं जो अपने साथ फिक्स प्रीपोजिशन लेकर चलते हैं, यानी उनके बाद आपको वही लगाना है। तो यहाँ पर ये अफ्रेड जो दिया हुआ है यह अपने साथ ऑफ को लेकर चलता है कि वह कुत्तों से डरता है। अब से वाली फीलिंग में तो आप बोलेंगे फ्रॉम और टू हमें सही लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर इतना ही आसान होता तो फिर आपको दिया क्यों होता, आपको कंफ्यूज करने के लिए तो दिया है। तो अफ्रेड के बाद हमेशा ऑफ आएगा, चाहे यहाँ पर कुत्तों से डर रहा हो, चाहे लोयन से डर रहा हो, चाहे टाइगर से डर रहा हो, चाहे यहाँ पर फिर वो भूतों से ही क्यों ना डर रहा हो, घोस्ट वगैरह ही क्यों ना हो, तो अफ्रेड के बाद हमेशा ऑफ आएगा। I am not going to office, मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ। I am ill, मैं बीमार हूँ। आप इस सेंटेंस को कैसे बोलेंगे? आप इस सेंटेंस को ऐसे बोलेंगे कि मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं बीमार हूँ। अब आप देखिए कि आपको क्या-क्या यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, यानी कि fill in the blanks में फिल करने के लिए शब्द दिए हुए हैं। एंड का मतलब आप सभी जानते हैं और होता है, सो का मतलब होता है इसलिए, because का मतलब होता है क्योंकि। तो आप यहाँ देखिए, मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ और मैं बीमार हूँ। मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ इसलिए मैं बीमार हूँ, नहीं, ऐसा नहीं होता। मैं बीमार हूँ इसलिए मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ, ये सेंटेंस आगे होता और ये वाला सेंटेंस पीछे होता, तब आप सो लगा देते। मैं बीमार हूँ इसलिए मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ, तब सही होता। लेकिन अब तो ये पीछे दिया हुआ है, मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं बीमार हूँ, तो क्योंकि वाला शब्द आपके पास क्या है, because है, इसलिए यहाँ पर आपका because जो है वो राइट आंसर हो जाएगा।
इफ़ का मतलब होता है यदि और अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं, ठीक है। अब हम इसको लगा के देखते हैं। यू वर्क हार्ड, यदि तुम कठिन परिश्रम करते हो, यू विल पास, तुम पास हो जाओगे, यदि हम इफ़ लगाते हैं तो। यदि हम अनलेस लगाते हैं, यदि तुम कठिन परिश्रम नहीं करते हो तो तुम पास हो जाओगे। ये कौन सी बात हुई भाई, तुम एक तो कठिन परिश्रम भी नहीं कर रहे हो और कहा जा रहा है कि तुम पास हो जाओगे। नहीं, अनलेस नहीं आएगा, यदि आएगा। यहाँ पर क्या आ रहा है, यदि तुम कठिन परिश्रम करोगे तो तुम पास हो जाओगे। तो यदि के लिए हमारे पास क्या है, if. I prefer coffee tea, यहाँ पर आपके पास है वही टू, देन मतलब से, मतलब तुलना करते हैं ना कि उससे बड़ा, उससे छोटा, उससे लंबा, उससे नाटा, उससे खूबसूरत, ऐसा। और इसका मतलब है से। फ्रॉम हमेशा अलग करने के संदर्भ में उपयोग करते हैं, जैसे कि I am coming from Indore, मैं इंदौर से आ रहा हूँ, तो मैं इंदौर से अलग हो रहा हूँ और फिर आ रहा हूँ। तो जब भी अलग करने, जैसे कि, अ, leaves broken down from tree, जो पत्तियाँ हैं वो टूट गई हैं पेड़ से, तो वो अलग हो गई है, तो इसलिए हम ऐसी जगह पर फ्रॉम लगाते हैं। तो यहाँ पर फ्रॉम तो आएगा नहीं, टू आ सकता है, देन आ सकता है कि, अ, मैं प्रीफर करता हूँ कॉफ़ी को चाय की तुलना में, मतलब मुझे कॉफ़ी पसंद है चाय से, ऐसा आप कह रहे हैं। तो यहाँ पर टू भी है जो को का अर्थ दे रहा है और देन मतलब से का अर्थ दे रहा है। तो आप यहाँ पर देन लगाना चाह रहे हैं कि देन नहीं आएगा, क्योंकि वह कंपेरेटिव डिग्री में हम उपयोग करते हैं तुलना करने के लिए। यहाँ पर भी आप तुलना कर रहे हैं कॉफ़ी की चाय से कि कॉफ़ी पसंद है चाय के बजाय, तो देन लग सकता है। लेकिन जब भी आपको प्रीफर दिखेगा कहीं पर भी, कहा क्या दिखेगा, प्रीफर, तो प्रीफर के बाद हमेशा ऐसा होगा कि दो नाउन आएंगे, वो दो नाउन में आपस में कंपेरिजन होगा और ये पहले वाला जो है ये प्रीफर करेगा आपका कर्ता यानी सब्जेक्ट, या फिर नाट लगेगा तो फिर इसको प्रीफर नहीं करेगा। तो इन दोनों के बीच में हमेशा टू आएगा, चाहे यहाँ पर मिल्क वाटर हो, चाहे यहाँ पर टी कॉफ़ी हो, चाहे पर यहाँ पर कॉफ़ी या कॉपीचिनो, यानी जो भी हो, कैपेचिनो वगैरह जो भी आपकी कॉफ़ी टाइप है, आपको प्रीफर दिया हुआ तो फिर आपको टू ही लगाना है बिना सोचे। जैसे कि अफरेड के बाद आपको टू लगाना है, वैसे आपको प्रीफर के बाद नाउन दिखेगा और नाउन के बाद फिर एक और नाउन दिखेगा, तो उन दोनों के बीच में आपको क्या लगाना है, टू लगाना है। क्लियर है? Okay. The patient had died the doctor arrived. Before मतलब पहले और आफ्टर मतलब बाद में, ठीक है। पेशेंट मर गया था डॉक्टर के आने के बाद, कि पेशेंट मर चुका था या मर गया था डॉक्टर के आने के पहले, तो आप ऐसा कहेंगे डॉक्टर के आने के पहले पेशेंट मर चुका था, पेशेंट मर चुका था डॉक्टर के आने के पहले, तो ये बिफोर आपका सही हो जाएगा इसमें, क्योंकि डॉक्टर आ जाता तो फिर पेशेंट बच जाता ना, मरता ही नहीं, ऐसा कुछ। अब मैंने यहाँ पर आपको टू बताया था कि प्रीफर के बाद आपको टू लगाना है। देखिए यहाँ पर भोपाल इज लार्जर, ये यहाँ पर लार्जर क्या आपकी कंपेरेटिव डिग्री है, लार्ज आपकी पॉजिटिव डिग्री है, वहीं लार्जर आपकी कंपेरेटिव डिग्री है। और यदि देखा जाए, यदि आप इसको कहेंगे ऐसा कि यहाँ पर आप लगा दिए लार्जेस्ट, तो लार्जेस्ट आपकी सुपरलेटिव डिग्री है, जिसके आगे आप द लगाते हैं। इससे हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन हमें यह पता चल गया कि एक एडजेक्टिव है और यह कंपेरेटिव डिग्री में है। और कंपेरेटिव डिग्री में हमेशा कंपेरेटिव डिग्री के जस्ट बाद में क्या आता है, आपका देन आता है। जैसे कि Shyam is smaller than Ram, Shyam जो है राम से छोटा है, इसे तुलना करने में। यहाँ प्रीफर नहीं दिया है, नहीं तो हम टू लगा देते हैं यहाँ पर भी। जैसे कि Bhopal is prefer larger Gwalior, ऐसा लार्ज लार्जर तो होता नहीं, Bhopal is prefer Indore Gwalior, तो फिर आप भोपाल प्रीफर करता है, या फिर एक व्यक्ति का नाम होता है यहाँ पर Gopal is prefer Indore Gwalior, यानी गोपाल जो है वो इंदौर को प्रीफर करता है ग्वालियर के बजाय, तब प्रीफर के बाद हम फिर टू लगा देते हैं, लेकिन यहाँ पर तो देन ही आएगा क्योंकि कंपेरेटिव डिग्री है। You are making kites, देखो यहाँ वर मतलब पास्ट वाला टेंस है, क्योंकि वाज वर आपके पास्ट कंटिन्यूस में आता है, मतलब भूतकाल की बात की जा रही है। हम पतंगे बना रहे थे, क्या बना रहे थे? पतंगे बना रहे थे। जब पिताजी आए, अराइव, अराइव्ड। अब सोचो पास्ट की बात हो रही है तो यहाँ पर ये वाली वर्ब जो है, जो वर्ब की आपकी सेकंड फॉर्म है और ये थर्ड फॉर्म भी है, दोनों के रूप में सेम ही होती है। तो अगर ये थर्ड फॉर्म होती तो यहाँ पर फादर के बाद हेज, हेव या हेड होता, लेकिन नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर सेकंड फॉर्म आएगी। जब पिताजी आए तब हम पतंग बना रहे थे, पास्ट वाली बात हो रही तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का उपयोग करेंगे तो अराइव्ड आ जाएगा। अगर यहाँ पर आप सोच रहे हैं कि सर अराइव आ सकता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो नहीं आ सकती ना दोस्त, क्योंकि फादर एक ही होते हैं, इन बच्चों के पिताजी तो एक ही होंगे। जब पिताजी आए तो हम पतंग बना रहे थे, तो फिर यहाँ पर अराइव्स दिया होना चाहिए था। क्या दिया होना चाहिए था? अराइव्स, जो कि एक वचन कर्ता के साथ एक वचन आता है, और उसके लिए कंडीशन थी कि यहाँ पर इज़ आना चाहिए था, है ना, क्योंकि ये वर्तमान होता तभी तो हम प्रेजेंट डेफिनेट लगाते, लेकिन ये पास्ट है तो हम यहाँ पर पास्ट इंडेफिनेट लगाएंगे। सीधी बात है, अराइव्ड आ जाएगा यहाँ पर। डोंट लीव दिस प्लेस, इस स्थान को मत छोड़ना, आई कम बैक, जब तक या फिर जब, यानी आप ऐसा कह रहे हैं कि जब आप किसी व्यक्ति बोलते हैं यहीं खड़े रहना जब तक मैं वापस नहीं आया था, आवाज़ मत करना जब तक मैं वापस नहीं आया था, ऐसा आप बोलते हैं। तो इस स्थान को मत छोड़ देना जब तक मैं वापस नहीं आ जाता। तो जब तक आप कह रहे थे अंटिल का मतलब होता है जब तक, क्या आप ऐसा कहेंगे कि जब मैं वापस नहीं आ जाता? यदि आप ऐसा कहते कि स्थान को मत छोड़ देना जब मैं वापस नहीं आया था, तो अच्छा नहीं लगेगा ना, तो इसलिए वेन नहीं आएगा, वेन का मतलब जब होता है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? अंटिल। ट्वेंटी नाइन नंबर का आप सेंटेंस देखिए, I buy that mobile if I had money. आप ऐसा कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास पैसे होते तो मैं यह मोबाइल खरीदता। आप अपनी इच्छा व्यक्त कर रहे हैं कि मेरे पास पैसे होते तो मैं खरीद लेता, पहले की बात। If I had money I bought this house, अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं घर खरीद लेता, ऐसे आप इच्छाएं जाहिर कर रहे हैं। अब आपके पास वुड है और वुड have है, दोनों आप लगा सकते हैं अपनी इच्छा व्यक्त करने के लिए और पास्ट वाले सेंस को व्यक्त करने के लिए। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जहाँ पर हेव आता है, हेज आता है या फिर हेड आता है, ये परफेक्ट टेंस में उपयोग होते हैं और इनके बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। और बाय की जो थर्ड फॉर्म है वह है आपकी bought, B O U G H T. तो क्या यहाँ पर बाट है क्या? नहीं है ना, तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है would. I would buy that mobile, मैं यह मोबाइल खरीदता यदि मेरे पास पैसे होते। ठीक है, इसलिए यहाँ पर वुड आएगा, वुड have नहीं आएगा क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म होती तो हम लगा देते हैं।
She go to temple every day when she lived in village. वह अब यहाँ पर विल है, वुड है और कुड है। अब कुड लगाएंगे पास्ट के रूप में तो ठीक है, यहाँ पर आपका पास्ट इंडेफिनिट तो पास्ट में लग जाएगा। विल प्रेजेंट की बात करा तो नहीं लगेगा, वुड और कुड आ सकता है। तो हम इसका अर्थ देखते हैं कि वह जा सकती थी रोज़ाना मंदिर जब वह गांव में रहती थी, और वुड लगाएंगे तो इसका अर्थ होगा वह रोज़ाना मंदिर जाती थी जब वह गांव में रहती थी। हाँ, तो हम उसकी पहले वाली बात बताएंगे ना कि वह जब गांव में रहती थी तब रोज़ाना प्रत्येक दिन मंदिर जाती थी, तो जाती थी ना कि जा सकती थी। तो जा सकने वाली बात तो आएगी नहीं, क्योंकि हमें पता है कि वो मंदिर जाती थी तभी तो हम ये बात बोल रहे हैं। तो विल जो है पास्ट का ही रूप, विल का पास्ट रूप वुड है, तो यहाँ पर पास्ट की बात की जा रही है कि वह रोज़ाना मंदिर जाती थी जब वह गांव में रहती थी, तो यहाँ पर आपका वुड सही हो जाएगा। तो इस तरीके से विल आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है, प्रेजेंट की हो नहीं रही, फ्यूचर की हो नहीं रही है। कुड मतलब पास्ट की बात में आ जाता लेकिन सकती थी ऐसा हम बोल नहीं सकते। ही वांटेड टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। आप बताइए मुझे कि इनमें से फर्स्ट फॉर्म कौन सी है। ये वर्ब की फिफ्थ फॉर्म है, ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म है और ये वर्ब की बेस फॉर्म यानी फर्स्ट फॉर्म है, जो कि टू के बाद हमेशा आती है। टू इन्फिनिटिव के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है जो कि बिकम है। I wanted to become engineer, मैं एक इंजीनियर बनना चाहता था। ठीक है, तो इसका ये आंसर सही हो जाएगा। My father is retire, retiring या रिटायर्ड, मेरे पिताजी है, तो आप सोचेंगे कि यहाँ पर इज है तो इसके बाद रिटायरिंग होता, ठीक है रिटायरिंग होता, तो फिर ये ए क्या कर रहा है यहाँ पर, इसके बाद तो वर्ब आनी चाहिए ना डायरेक्ट। इसका मतलब यह है कि यह एक स्थिति बता रहा है कि मेरे पिताजी आज की स्थिति में है, तो मेरे पिताजी एक सेवानिवृत्त टीचर हैं। रिटायरिंग मतलब हो रहे हैं, कब तक होंगे रिटायर, मतलब मेरे पिताजी सेवानिवृत्त टीचर होते हैं ऐसा भी नहीं, मेरे पिताजी सेवानिवृत्त हो चुके हैं आप ऐसा बोल सकते हैं, या फिर मेरे पिताजी एक सेवानिवृत्त टीचर हैं। तो सेवानिवृत्त का मतलब भी हो जाता है कि वो सेवानिवृत्त हो चुके हैं। तो जब चुका है या या काम पूर्ण हो जाता है, जब हम रिटायर इन वर्ब की थर्ड फॉर्म का उपयोग करते हैं तो आप इनकी स्थिति बता रहे हैं कि I am a teacher, I am a retired teacher, ऐसा कुछ। तो यहाँ पर my father is a retired teacher मतलब सेवानिवृत्त शिक्षक है, अब घर पर है वो, है ना। चलिए थर्टी थ्री नंबर का आप सेंटेंस देखिए। ही अवॉइड्स, वह बचती है या बचता है अजनबियों से, यानी वह अजनबियों से बात करने से बचता है। तो आप देखिए अवॉइड, यहाँ पर आपका कर्ता कैसा है, एक वचन है, अवॉइड लिखा है बचता है। टाक, टाक डो टाकिंग, आप खुद मुझे बताइए कि यहाँ पर आपका ईजे मार दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। तो आप कहेंगे सर टाकिंग तो आएगा नहीं, ठीक है मैं इसको अलग रखता हूँ, टाकिंग आप लगाने से मना कर रहे हैं। अवॉइड्स आ गया तो क्या टाक आया क्या, he avoid talk to stranger, कैसे हो सकता है भैया, एक वर्ब यहाँ दी है और फिर एक और वर्ब कैसे लग सकती है बिना टू के, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, टू यहाँ पर कहीं भी नहीं दिया है अवॉइड के बाद में, तो ये नहीं आ सकती। वर्ब की थर्ड फॉर्म भी कैसे आएगी, बीच में कुछ ना कुछ तो आना चाहिए ना, ऐसे एक वर्ब के बाद दूसरी वर्ब थोड़ी ना आ जाती, डायरेक्ट नहीं आती है। दो तरीके से वर्ब आ सकती है, अगर एक वर्ब लिखी हो और उसके बाद हमें दूसरी वर्ब लगानी हो तो दो तरीके हैं, या तो उन दोनों के बीच में टू लगाओ और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखो, या फिर उस वर्ब में आईएनजी लगाओ।
तो अब आपके पास क्या ऑप्शन बचा? टू तो आप लगा नहीं सकते, मन से तो कुछ लगा नहीं सकते क्योंकि आपको तो यहाँ फील करना है, मतलब जो दिया है उसी से आपको उत्तर लगाना है। तो टू इसमें दिया नहीं है अवॉइड के बाद में, दिया है क्या आप मुझे बताइए? नहीं दिया। तो क्या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा सकते हैं क्या जो यहाँ दी है टाक? नहीं, तो ये नहीं आई है क्योंकि यहाँ टू नहीं है। लेकिन क्या आपके पास वर्ब में आईएनजी लगा के हम लगा सकते हैं, एक वर्ब पर दूसरी वर्ब तो लगा सकते हैं, तो वो है क्या? तो हाँ है, टाकिंग है हमारे पास। तो आपका आंसर हो जाएगा he avoids talking to stranger, वह अजनबियों से बात करने से बचता है। ठीक है, इस तरीके से दो वर्ब को हम साथ ले सकते हैं। वैसे ही यहाँ पर देखिए goods will not be taken back, जो सामान है वह वापस नहीं लिया जाएगा। सेल, सेलिंग, सोल्ड। तो आप कहेंगे बेचा हुआ, बेचा हुआ तो सर जो भी काम हो जाता है वह तो वर्ब की थर्ड फॉर्म में होता है, तो यहाँ पर सोल्ड आएगा। Sold goods will not be taken back, बेचा हुआ माल वापस नहीं होगा। लेकिन आप सोचिए बेचा हुआ माल वापस नहीं होगा, मतलब उस बेचे हुए माल की बात हो रही है और आपका बेचा हुआ माल अगर यहाँ लगेगा तो वो सब्जेक्ट रहेगा। तो सब्जेक्ट के रूप में यदि किसी वर्ब को लिखना है तो सब्जेक्ट वाली वर्ब में I N G लगाकर ही हम उसको लिख सकते हैं। आप उसका बेस फॉर्म नहीं लिख सकते आगे, आप उसका थर्ड फॉर्म उसका सेकंड फॉर्म नहीं लिख सकते। आपको वर्ब को स्टार्टिंग में लिखना है सब्जेक्ट के रूप में या फिर नाउन के रूप में, तो आपको उसमें I N G लगाना होगा। तो आप मुझे बताइए इनमें से I N G वाली फॉर्म कौन सी है, तो आप कहेंगे selling. Selling goods will not be taken back, यानी वर्ब हमेशा स्टार्टिंग में आएगी तो I N G के साथ आएगी, वरना नहीं आएगी, या फिर टू सेल के रूप में आएगी। किसके रूप में? टू सेल के रूप में। लेकिन हमारे पास टू सेल तो है ही नहीं, जैसा कि मैंने यहाँ बताया था। तो आप इस तरीके से सेलिंग का उपयोग कर सकते हैं यहाँ पर। जैसे कि आप एक और एग्जाम्पल मेरे दिमाग में आ रहा है कि swimming is an good exercise. आप स्विमिंग का उपयोग करते हैं स्टार्टिंग में कि तैरना एक अच्छा अभ्यास है स्विमिंग, तो उसमें भी आप I N G लगा के लिखते हैं। आप चाहते तो स्विम लिख सकते हैं, स्विम लिख सकते थे, नहीं लिखते हैं ना आप, इसीलिए I N G लगाकर ही आप किसी वर्ब को सब्जेक्ट के रूप में उपयोग कर सकते हैं, वो भी आगे। I heard some kids, मैंने सुना कुछ बच्चों को, फॉर हेल्प, साउट चिल्लाते और चिल्लाते हुए। तो आप ऐसा कहते हैं कि मैंने कुछ चिल्लाते हुए बच्चों को मदद के लिए सुना, मतलब कुछ बच्चे चिल्ला रहे होंगे या चिल्लाते हुए बच्चों को उन्होंने सुना जो कि हेल्प के लिए चिल्ला रहे थे। तो I heard, मैंने सुना कुछ बच्चों को चिल्लाते हुए मदद के लिए, तो यहाँ पर साउटेड आएगा। चिल्लाते बच्चों को नहीं सुना मैंने, चिल्लाते हुए बच्चों को मदद के लिए सुना, तो यहाँ पर साउटेड आ जाएगा। कोई काम पूर्ण हो चुका है, पूर्ण हो चुका मतलब आप ऐसा ही कहते हैं कि मैंने सुना कुछ बच्चों को मदद के लिए चिल्लाते हुए। आप ऐसा नहीं कहते कि मैंने सुना कुछ बच्चों को मदद के लिए चिल्लाते, चिल्लाते क्या चिल्लाते, चिल्लाते हुए। वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, you will fail, तुम फेल हो जाओगे। तो परंतु और और या, या फिर अन्यथा, तो कठिन परिश्रम करो परंतु तुम फेल हो जाओगे, ये सही लग रहा। कठिन परिश्रम करो और तुम फेल हो जाओगे, ऐसा कैसे हो सकता है? कठिन परिश्रम भी करो और फेल भी हो जाएंगे, ये दोनों नहीं चाहिए हमें। तो बचा कौन सा? आर. कठिन परिश्रम करो अन्यथा तुम फेल हो जाओगे, मतलब आर हमारा सही है। He is hour late, hour मतलब आ का आप उच्चारण करते हैं, आ मतलब अंग्रेजी का ए मतलब स्वर मतलब वोवेल, वोवेल का आगे आर्टिकल एन आता है। इतना तो सीख गए होंगे आप। Please spread butter on bread, butter यानी कि अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल मतलब जिनको हम एक दो तीन नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते।
बटर को आप गिन सकते हैं क्या? मेरे पास एक मक्खन है, दो मक्खन है, ऐसा कुछ नहीं ना। बटर किलोग्राम में आता है। तो ये फ्यू और अ फ्यू है, ये काउंटेबल के साथ आते हैं, जिनको आप गिन सकें। जैसे कि मेरे पास पेन है तो हम pens, fans, cars, TV, coolers, books etcetera, जिन चीज़ों को हम बहुवचन बना सकें जिनको हम गिन सकें उनको हम काउंटेबल कहते हैं। और जिन चीज़ों को हम एक दो तीन या गिन नहीं सके, उनका बहुवचन ना बना सके, उनको अनकाउंटेबल कहते हैं। तो अनकाउंटेबल के साथ में आता है little, a little, the little. तो हमारे पास ऑलरेडी अ लिटिल है। ये दोनों कब आएंगे, फ्यू अ फ्यू, जब आपका जो नाउन है वो कैसा रहेगा, काउंटेबल रहेगा, तो फ्यू नहीं आएंगे। ही हैज गिवन अवे, उसने छोड़ दिया है, दूर कर दिया है, उसने छोड़ दिया है, और उसने गिवन मतलब के लिए, स्मोकिंग के लिए छोड़ दिया, गिवन कर दिया, इस स्मोकिंग के लिए दे दिया उसने। तो आप ऐसा कहेंगे उसने धूम्रपान छोड़ दिया है। क्या कर दिया उसने, छोड़ दिया है। और छोड़ दिया के लिए हमेशा क्या आता है, गिवन अप। तो ये रहा आपका गिवन अप, अब आ जाएगा इसमें। अब आप अब लगाते हैं कि गिवन अवे भी तो हो जाएगा सर कि उसने दूर कर दिया स्मोकिंग, तो दूर कर दिया इसका मतलब फिर पास लेकर आ जाएगा वो तो धूम्रपान को। नहीं, उसने छोड़ दिया धूम्रपान, हमेशा बोलते हैं कि उसने शराब छोड़ दी, ऐसा थोड़ा ना बोलते कि उसने शराब को दूर कर दी या फिर उसने धूम्रपान को दूर कर दिया, ऐसा कुछ। यहाँ पर फोर्टी नंबर का लास्ट नंबर का आपका ये फिल इन द ब्लैंक्स है। आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करके जरूर जाइएगा और इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, जिनसे कि उनके भी यदि कोई डाउट हो तो वो क्लियर हो सकें। मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए एग्जाम आने तक लाता रहूँगा, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो जाएगी। Writing skill, unseen passage, note making summary सब करवा ही रहा हूँ मैं आपको। We wear mask in crowded place, हमें मास्क पहनना चाहिए भीड़ भरी जगहों पर। तो यहाँ पर आप देखिए तीनों जो है ना, शुड, यूज्ड और आउट। अब आउट के आगे यदि टू आ जाए तो इसका मतलब भी है कि हमें चाहिए, शुड का मतलब है कि चाहिए, और यूज्ड के आगे अगर टू आ जाए, यूज्ड टू मतलब मैं ऐसा किया करता था, तो किया करने वाली बात तो है नहीं। अब हम टू क्यों ज़बरदस्ती लगाएंगे, मैंने पहले कहा कि हमें ज़बरदस्ती कुछ नहीं लगाना है। पहले से यहाँ पर टू होता तो हम आउट टू लगा देते, मान लीजिए कि आपको पहनना चाहिए, क्योंकि ये नैतिक मूल्य वाली बातों में आता है। जब आपको नैतिक मूल्य की बात हो तब आप आउट टू लगाते हैं। लेकिन जब हम किसी को सलाह देते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, वी शुड स्टडी रेगुलरली, हमें रोज़ाना अध्ययन करना चाहिए, तब हम शुड का उपयोग करते हैं। जब हम किसी को सलाह देते हैं कि भाई यार ऐसा कर ले यार, तुझे ऐसा कर लेना चाहिए, तब हम शुड का उपयोग करते हैं। तो यहाँ सलाह है कि हमें भीड़ भरी जगहों पर मास्क पहनना चाहिए, तो यहाँ पर शुड आ जाएगा। आउट टू भी आ सकता था, लेकिन यहाँ पर टू तो दिया ही नहीं है, इसलिए ये भी नहीं आएगा। मैं ऐसा किया करता था यूज टू, ये भी नहीं आएगा। क्लियर है क्या? अब यदि आपको इनमें से किसी भी एक भी पर्टिकुलर एक भी यदि रिक्त स्थान या फिल इन द ब्लैंक्स में कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, मैं जरूर आंसर करूंगा या फिर अगले वीडियो में उसको कवर अप करने की कोशिश करूंगा। इसके बाद हम आपके कराएंगे कंप्लीट अनसीन पैसेज, उसके बाद हम आएंगे नोट मेकिंग समरी पर। इसके पहले आप नोट मेकिंग और समरी का वीडियो देखना ना भूलें, जो कि आपको इस तरह का दिखाई देगा। आप Playlist में जाकर भी देख सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों ऐसे अलग नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।